हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
आप सभी का पुनः स्वागत है StudyIQ IAS के हिंदी यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मेरा नाम है Abhishek Kumar. प्रीवियस वीडियो में हमने indian monsoon को स्टार्ट किया था और indian monsoon को समझने की कंडीशन में सबसे पहले हमने वायुमंडल क्या होता है इसके बारे में जाना था कि एक्चुअल में वायुमंडल विभिन्न प्रकार की गैसों का असमांगी मिश्रण है। पश्चात हमने जलवायु के बारे में डिस्कस किया था और पश्चात हमने मौसम के बारे में डिस्कशन किया था। यहां हमने देखा था कि एक्चुअल में यदि आप जलवायु के बारे में देखते हैं तो यह वायुमंडल की दीर्घकालिक दशाएं होती हैं और ये दीर्घकाल लगभग 35 ईयर का माना जाएगा। और यहां पर हमने मौसम को बोला था कि ये वायुमंडल की अल्पकालिक दशाएं होती हैं और ये अल्पकाल जितना भी हो सकता है, अर्थात ये प्रति सेकंड, प्रति क्षण, प्रति घंटे या फिर प्रति दिन के हिसाब से यह चेंज हो सकता है। सामान्यतः तीन तीन मंथ में चेंज होता है। मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि यदि आपने indian monsoon का पार्ट वन नहीं देखा है तो आप उसे एक बार अवश्य देख लें, अन्यथा की स्थिति में आपको यह वीडियो समझ में नहीं आएगा। मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि यहां पर यदि आप indian monsoon को कवर करना चाहते हैं तो पार्ट वन, पार्ट टू और यहां पर यदि पॉसिबल, वैसे तो मैं इसी वीडियो में इसको पूरा कवर अप कराऊंगा, परंतु यदि कुछ बात शेष रह जाता है तो उसको मैं आगे आने वाले वीडियो में कवर कराऊंगा। indian monsoon स्वयं में एक बड़ा, बड़ा टॉपिक है, तो इसको शॉर्ट टर्म में या फिर बिल्कुल शॉर्ट में कवर करने की अपेक्षा हम इसको इन डिटेल्ड पार्ट में कवर अप कर रहे हैं। कारण यह है कि UPSC का पाथ शॉर्ट नहीं होता है। UPSC में आप प्रयास भी ना करें कि आप शॉर्ट पाथ को अपनाएं। शॉर्ट पाथ अपनाना आपकी जिंदगी की सबसे बड़ी मिस्टेक हो सकती है। दैट इज वाई कि वीडियो की लेंथ भले ही थोड़ी लंबी हो जाए, परंतु यहां पर पूरा कवर अप कराने का मैं प्रयास कर रहा हूं। तो आप पेशेंस बनाकर इन दोनों ही वीडियो को, या फिर यदि तीसरा वीडियो आता है तो इन तीनों ही वीडियो को अवश्य देखें। इज दैट क्लियर? और पहला वीडियो देख लें, पश्चात उसके या दूसरा वीडियो देखें तो आपको बेटर तरीके से अंडरस्टैंड होगा। ऐसा नहीं है कि समझ में नहीं आएगा पहले वीडियो के बगैर, क्योंकि यहां पर रिवाइज तो मैं करा ही रहा हूं, आ जाएगा समझ में, परंतु उतनी डिटेलिंग में समझ में नहीं आएगा। इज दैट क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं भाई। इसके पश्चात हमने देखा था कि एक्चुअल में यदि जलवायु शास्त्रीय नियमों को हम देखते हैं तो पवनों का नियम क्या कहता है, जैसे कि पवनें सदैव उच्च वायु दाब से निम्न वायु दाब की ओर चलती हैं। सेकंड था कि यदि आप तापमान और वायु दाब के संबंध को देखते हैं तो यदि आप किसी भी क्षेत्र के तापमान में वृद्धि करते हैं तो वहां के वायु दाब में व्युत्क्रमानुपाती चेंजेस आपको देखने के लिए मिलेंगे, अर्थात तापमान बढ़ाए जाने पर वायु दाब में कमी आएगी और यदि आप तापमान घटाते हैं तो वायु दाब बढ़ता है। इसका साफ मतलब था कि हमने एक गंजी में पानी लिया और उसको यदि हमने गर्म करना चाहा या फिर गर्म किया तो यह जो जलवाष्पन की क्रिया हुई, अर्थात यहां पर गैसें हल्की होकर ऊपर उठना चालू हुई, तो यहां धरातल पर जो भी स्पेस थी या फिर जो भी सरफेस थी उसका वायु दाब घटने लगा। और वायु दाब क्या था, तो मेरे ऊपर कितनी वायु की परतें मौजूद हैं, इसको नाम दिया जाता है वायुमंडल। तो याद रखें कि तापमान और वायु दाब में व्युत्क्रमानुपाती डिफरेंस देखने के लिए मिलेगा, पहला नियम। सेकंड नियम यह कहता है कि पवन का प्रवाह सदैव उच्च वायु दाब से निम्न वायु दाब की ओर होगा। इसको हमने एक बैलून और रूम के एग्जाम्पल से समझा था। थर्ड नियम यह कहता है कि यदि ठंडी पवन है तो ठंडी पवन का प्रवाह सदैव ऊपर से नीचे की ओर होता है, क्योंकि यह ठंडी पवन भारी होती है। और फोर्थ नियम कहता है यदि पवन का नेचर गर्म है अर्थात जो आपके यहाँ के हीटर हैं ये आप नीचे लगाते हैं ना कि ऊपर। अर्थात जो गर्म पवन है ये हल्की होती है और हल्की पवन का सदैव प्रवाह आपको नीचे से ऊपर की ओर होता हुआ देखने के लिए मिलता है। दैट इज वाई कि जो जलवाष्प है ये सदैव नीचे से ऊपर की ओर जाती है और बादल का निर्माण ऊपर होता है ना कि धरातल पर। और जो फिफ्थ नियम था इसको हमने नाम दिया था कोरियोलिस बल। अब एक्चुअल में मैंने इसको तीसरा नियम नाम दे दिया है, है ना, इसको मैंने तीस जस्ट अ सेकेंड, है ना, इसको मैंने तीसरा नियम नाम दे दिया है, इसको मैंने फोर्थ दे दिया है और इसी को मैंने फिफ्थ दे दिया है। अर्थात कोरियोलिस बल को यदि हम देखते हैं तो कोरियोलिस बल पृथ्वी पर मौजूद वह बल है जो कि घूर्णन गति के कारण उत्पन्न होता है और इसी बल के परिणाम स्वरूप जो पवन प्रवाह है ये अपनी सॉरी जो पवने हैं ये अपने प्रवाह की दिशा में उत्तरी गोलार्ध में राइट हैंड साइड और दक्षिणी गोलार्ध में यह मुड़ जाती है कहां पर, लेफ्ट हैंड साइड। यह होता क्यों है? तो पृथ्वी के घूर्णन गति के कारण। शायद आपको पता हो कि पृथ्वी दो प्रकार की गतियां करती है, एक होती है घूर्णन गति और एक होती है परिक्रमण गति। पश्चात इसके हमने आईटीसी जेड को समझना प्रारंभ किया था कि एक्चुअल में इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जन जोन या फिर अंतरा उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र होता क्या है। तो इसके बारे में मैंने एक लाइन से इसको खत्म किया था कि भाई यदि आप पृथ्वी पर देखें तो कर्क रेखा और मकर रेखा के मध्य का वह क्षेत्र जहां पर पवनें आकर अभिसरित होती हैं, जहां पर निम्न वायुदाब के क्षेत्र का निर्माण होता है। और यह क्यों? क्योंकि यहां पर उच्च वायुताप होता है या फिर उच्च तापमान के कारण निम्न वायुदाब क्षेत्र का निर्माण होता है और आसपास की पवनें इस निम्न वायुदाबीय क्षेत्र को भरने के लिए यहां अभिसरित होती हैं, गर्म होकर ये ऊपर उठती हैं और एक नियत ऊंचाई पर जाकर इनके तापमान में कमी आती है। पश्चात इनमें एक क्रिया होती है जिसको हम नाम देते हैं संघनन की क्रिया, और संघनन की क्रिया के द्वारा क्लाउड फॉर्मेशन होता है, अर्थात बादलों का निर्माण होता है और इन्हीं बादलों के द्वारा फिर कुछ समय पश्चात आपको वर्षा होती हुई प्रतीत होती है। और इस पूरी प्रक्रिया को इस पूरी प्रक्रिया को आप क्या नाम देते हैं? इसी को नाम दिया जाता है अंतरा उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र का। सॉरी, प्रक्रिया को नहीं, इस पूरे क्षेत्र को आप नाम देते हैं आईटीसी जेड का जोन। और यदि आईटीसी जेड की हम बात करें तो यह होती कहां पर है, तो आंसर आपको इसी में मिलेगा कि अंतरा उष्णकटिबंधीय, अर्थात बेसिकली ये उष्णकटिबंधीय जलवायु वाले क्षेत्रों में घटित होने वाली प्रक्रिया है। और यही अंतरा उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र या फिर आईटीसी जेड का निर्माण सर्वप्रथम यहां होता है भूमध्य रेखा पर। यानी कि यहां पर हमने यह भी डिस्कशन किया था कि सूर्य और पृथ्वी की सापेक्षिक स्थिति एक्चुअल में क्या होती है। क्या सूर्य का उत्तरायण और दक्षिणायन सही में होता है? आंसर इज नो. मैंने यहां पर बताया था कि यदि आप सूर्य के उत्तरायण की बात कर रहे हैं तो एक्चुअल में सूर्य का उत्तरायण नहीं हो रहा है, यहां पर पृथ्वी गति कर रही है। तो पृथ्वी कुछ ऐसी प्रक्रिया घटित कर रही है जिसके कारण हम बोल रहे हैं कि सूर्य का उत्तरायण और सूर्य का दक्षिणायन हो रहा है। क्लियर? और इसकी डेट थी कि भाई बेसिकली यदि आप देखें तो पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाती है और 21 मार्च को जो सूर्य की लंबवत किरणें हैं ये पड़ रही होती हैं भूमध्य रेखा पर। पश्चात इसके पश्चिम से पूर्व की दिशा में ये गति करते हुए 21 जून को इसकी लंबवत किरणें कर्क रेखा पर पड़ेंगी। पश्चात 23 सितंबर को वापस से यह भूमध्य रेखा पर पड़ेगी और जब जब यह भूमध्य रेखा पर पड़ती है इसे कहा जाता है विषुव की कंडीशन। ये दो प्रकार के विषुव हमने देखे थे, एक था बसंत विषुव और एक का नाम आया था शरद विषुव। पश्चात एक और होता है जब 22 दिसंबर को यही सूर्य की लंबवत किरणें आपको मकर रेखा पर पड़ती हुई देखने के लिए मिलती हैं और इसे कहा जाता है अयनांत की स्थिति। और भारत के परिप्रेक्ष्य में जो 21 जून वाली कंडीशन है, इस समय भारत में गर्मी होती है, दैट इज वाई इसे कहा जाता है ग्रीष्म अयनांत। और यहां पर भारत में ठंड का समय होता है, शीतकाल का समय होता है 22 दिसंबर को, और इसी डेट को कॉल किया जाता है क्या, शीत अयनांत की कंडीशन। पश्चात इसके हमने आईटीसी जेड का निर्माण किया और आईटीसी जेड किस प्रकार मूवमेंट करता है इसको समझाता है कि सबसे पहले 21 मार्च को भूमध्य रेखा पर आईटीसी जेड का निर्माण होगा। आप इस डायग्राम से भी समझ सकते हैं और इससे भी समझ सकते हैं। 21 मार्च को भूमध्य रेखा पर आईटीसी जेड का निर्माण होगा, फिर उसका मूवमेंट होगा कर्क रेखा की ओर और यह 21 जून को कर्क रेखा पर पहुंचेगा। पश्चात इसके ये वापस से भूमध्य रेखा की ओर आएगा और 23 सितंबर तक यह भूमध्य रेखा पर आ जाएगा। पुनः पुनः की कंडीशन में जिस प्रकार यह कर्क रेखा की ओर गया था, अब यह मकर रेखा की ओर शिफ्ट होगा और 22 दिसंबर को यह मकर रेखा की ओर आ जाएगा। और फिर इसको हम क्या नाम देंगे भाई, इसके कारण भारत के कंटेक्स्ट में यदि हम देखें तो अलग-अलग प्रकार की जल सॉरी अलग-अलग प्रकार की मौसमी दशाएं आपको देखने के लिए मिलेंगी। जैसे सबसे पहले हमने देखा था कि भाई 21 जून को जब भूमध्य रेखा पर सूर्य का लंबवत प्रकाश पड़ता है तो लंबवत प्रकाश पड़ने के कारण यहां का तापमान उच्च होता है और आसपास की पवनें इस उच्च वायु सॉरी इस निम्न वायुदाबीय क्षेत्र को नियत करने के लिए या संतुलित करने के लिए इस ओर अभिसरित होती हैं और गर्म होकर ये ऊपर उठती हैं। और जब ये गर्म होकर ऊपर उठती हैं तो ऊपर उठने के पश्चात ये करती हैं मेघों का निर्माण और मेघ निर्माण के द्वारा यहां पर स्थानीय आधार पर वर्षा आपको देखने के लिए मिलती है। कल ही मेरा एक वीडियो आया था कि यदि आप देखेंगे तो भूमध्य रेखा पर तापमान सर्वाधिक होना चाहिए इस कंडीशन में जब सूर्य की लंबवत किरणें भूमध्य रेखा पर वर्ष भर पड़ रही हैं, है ना, तो इस कंडीशन में भूमध्य रेखा पर तापमान सर्वाधिक होना चाहिए था, परंतु यह होता नहीं है। इसका कारण मैंने बताया हुआ है अपने एक कन्वेंशनल पार्ट के वीडियो में, आप उसको अवश्य जाकर देखें। उसका डायरेक्टली रिलेशन आप indian monsoon के साथ भी जोड़ सकते हैं और उसको डायरेक्टली आप वर्ल्ड क्लाइमेट के साथ भी कनेक्ट कर सकते हैं। याद रखें कि ये जो कन्वेंशनल टॉपिक्स होते हैं ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। कारण यह है कि हमारे सोचने की क्षमता, हमारे विचारण की क्षमता को बढ़ा देते हैं। अब यहां पर याद रखिएगा कि जब 21 मार्च को आईटीसी जेड का निर्माण भूमध्य रेखा पर होता है, पश्चात इसके इसका उत्तरायण या फिर पश्चात इसके यह कर्क रेखा की ओर बढ़ना चालू करता है और कर्क रेखा की ओर बढ़ते हुए सबसे पहले यह दक्षिणी भारत या फिर दक्षिण भारत की ओर सबसे पहले मूवमेंट करता है और भारत के केरल और तमिलनाडु वाले पार्ट से टकराता है। अब याद रखें कि आईटीसी जेड वह क्षेत्र था जो कि जिस भी स्थान में जन्मित होगा या फिर इसका स्थान जिस भी स्थान में होगा वहां का तापमान बढ़ेगा। तापमान बढ़ने के परिणाम स्वरूप वायुदाब घटेगा। वायुदाब को नियत करने के लिए आसपास की पवनें यहां अभिसरित होंगी और यहां पर आकर गर्म होकर वो ऊपर उठेंगी। ऊपर उठने के परिणाम स्वरूप मेघों का निर्माण होगा और मेघों मेघ कुछ समय के पश्चात क्या करा देंगे, वर्षा। क्लियर? यानी कि अब इसको यदि मैं लिखना चाहूं तो देखिएगा बच्चे, खैर लिखने की आवश्यकता नहीं है, यहां पर मैंने पूरा का पूरा इस पूरी थ्योरी को बताया था। अब यहां पर यदि हम इसको समझने का प्रयास करें तो देखिए कुछ ऐसी ही घटना घटित होती है इस वाले पार्ट में कि केरल तमिलनाडु में पहुंचा था, पश्चात इसके यह गति करते ही जा रहा था और बंगाल की खाड़ी सागर शाखा तथा बंगाल की खाड़ी सागर तथा अरब सागर से कुछ स्थानीय पवनें इस ओर आना प्रारंभ कर रही थी और जैसे जैसे यह निकट आती जा रही थी, जैसे जैसे यह निकट आती जा रही थी, वैसे वैसे आप देख रहे थे कि स्थानीय आधार पर यहां पर वर्षा होती जा रही थी। और जब यहां स्थानीय आधार पर वर्षा होती जा रही थी तो ये उतनी तीव्र तो नहीं थी, ये उतनी तीव्र तो नहीं थी, परंतु इसका प्रभाव बहुत ज्यादा था। अर्थात यह कई क्षेत्रों के लिए तो विनाशी सिद्ध होगी ही, परंतु हां कई क्षेत्रों के लिए यह आवश्यक भी सिद्ध होती है। जैसे कि मैंने बताया कि यहां केरल तमिलनाडु से निकलते हुए यह महाराष्ट्र राज्य तक पहुंचेगा और अलग अलग राज्यों में इसे अलग अलग नाम दिया जाएगा। चूंकि भारत में monsoon आया नहीं था और यह monsoon के पूर्व की वर्षा है, इसीलिए इसे कई जगह पर कॉल किया जाता है monsoon पूर्व वर्षा, या फिर इसे डायरेक्टली कॉल कर लिया जाता है प्री monsoon की कंडीशन, यानी कि यही था हमारा प्री monsoon. और जब यह प्री monsoon आता है तो इसे अलग अलग भारतीय राज्यों में अलग अलग नामों से जाना जाता है। जैसे सबसे पहले महाराष्ट्र में इसे कॉल किया जाता है आम्र वर्षा। यदि आप कर्नाटक वाले एरिया में जाएंगे तो यहां पर कॉल किया जाता है चेरी ब्लॉसम। और सबसे इंपॉर्टेंट एमपी वाले पोर्शन में इसे कॉल किया जाता है मावठा। और यह मावठा बेहद ही इंपॉर्टेंट माना जाता है सोयाबीन के उत्पादन के लिए। इसी प्रकार यदि आप आसाम एरिया में जाते हैं तो इसे नाम दिया जाता है नॉर्वेस्टर। काल बैसाखी नाम दिया जाता है पश्चिम बंगाल में। मसाला वर्षा नाम दिया जाता है केरला वाले पार्ट में। यानी कि ये वहां के स्थानीय नाम है कुछ स्थानीय विशेषताओं के आधार पर। जैसे लाइक यदि पश्चिम बंगाल की हम बात करें तो पश्चिम बंगाल में काल बैसाखी नाम दिए जाने का बेसिक बेसिक अर्थ यह है कि यहां पर चावल का उत्पादन अर्थात धान का उत्पादन बहुत अच्छी मात्रा में हो जाता है। दैट इज वाई यहां पर इसको काल बैसाखी नाम दिया जाता है। अब याद रखें कि इसी कंडीशन में अर्थात इस 21 जून के आसपास यह आईटीसीजेड स्वयं को शिफ्ट कर लेता है थार के मरुस्थल में। अब थार के मरुस्थल में क्यों? क्योंकि यहां से बेसिकली लाइन गुजर रही है जिसको हम ट्रॉपिक ऑफ कैंसर या फिर कर्क रेखा का नाम दे रहे हैं। अब जैसे ही यह स्वयं को थार के मरुस्थल में शिफ्ट करता है तो इसका परिणाम यह होता है कि थार का मरुस्थल वैसे ही बहुत ज्यादा गर्म, कारण क्या है, ये डेजर्टिफाइड एरिया है, अर्थात यहां का तापमान पहले ही ज्यादा है और तापमान ज्यादा होने की कंडीशन में वायुदाब पहले ही कम है। और जब यह स्वयं को इस थार डेजर्ट में, इस थार के मरुस्थल में शिफ्ट करेगा तो इस कारण से याद रखिएगा यहां पर एक क्षेत्र का निर्माण होगा या फिर एक ऐसे क्षेत्र का निर्माण होगा जिसका तापमान एक्सट्रीमली हाई आपको देखने के लिए मिलेगा और जो वायुदाब है अर्थात जो प्रेशर है यह एक्सट्रीमली लो प्रतीत होगा या फिर लो देखने के लिए मिलता है। अब इस कंडीशन में जरा ध्यान से समझिएगा कि यहां पर जो अरब सागर शाखा, ये थी हमारी अरब सागर शाखा, और साथ में बंगाल की खाड़ी सागर से जो स्थानीय पवनें आ रही थी और इस वायुदाब को नियत करने का कार्य कर रही थी, अब ये पर्याप्त नहीं होंगी। और जब ये पर्याप्त नहीं होंगी तो अब याद रखिएगा कि ये एक एसेंशियल कंडीशन आपको यहां पर अप्लाई करनी होगी कि भाई यहां पर राजस्थान में या फिर थार के मरुस्थल में एक्सट्रीमली लो प्रेशर जोन का निर्माण हुआ है और इस लो प्रेशर जोन को नियत तो करना है। अब यहां पर आईटीसीजेड रुकेगा नहीं, आईटीसीजेड अपना काम करते जा रहा है, परंतु एक डेट 21 जून के आसपास राजस्थान में थार डेजर्ट में निम्न वायुदाब के क्षेत्र के निर्माण के कारण अब याद रखिएगा ये कंडीशन यहां पर क्रिएट ये हो रही है। जस्ट अ सेकेंड, इसको मैं थोड़ा सा अपने अकॉर्डिंगली कर लूं फिर मैं स्टार्ट करता हूं। तो प्रारंभ ये हो रहा है कि भाई ये है हमारा ऑस्ट्रेलिया वाला पोर्शन, अच्छा उससे भी पूर्व दैट इज यह है हमारा अफ्रीका वाला क्षेत्र। जरा ध्यान से समझिएगा, यह हमारा अफ्रीका वाला क्षेत्र। यदि आप अफ्रीका वाले क्षेत्र को देखें तो यहां से प्रारंभ होता है यह अफ्रीका, नीचे की ओर जाता है दैट इज साउथ अफ्रीका वाला क्षेत्र। यहां पर कई देश देखने के लिए मिलेंगे जैसे कि मोजाम्बिक वगैरह, मेडागास्कर, और फिर जस्ट अ सेकेंड है ना, यहां से फिर प्रारंभ होता है that is horn of Africa वाला रीजन, और ये क्षेत्र आता है हमारा रेड सी वाला, पश्चात इसके दैट इज पर्सियन गल्फ, और यहाँ से चलते हुए ये है हमारा ग्रेट इंडिया। अब ग्रेट इंडिया से आगे बढ़ते हुए यहाँ से आपको देखने के लिए मिलेगा that is South East Asia, और फिर ऊपर की ओर जाने पर that is South China Sea, और फिर ये है हमारी कोरियन कंट्रीज, और देन यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलता है ये है हमारा कामचटका पेनिनसुला, है ना, और साइबेरिया वाला रीजन। अब एक बात इसको याद रखिएगा आप, एक और बात यह है कि यहां पर आपको एक कॉन्टिनेंट देखने के लिए मिलेगा दैट इज ये है हमारा अफ्रीका महाद्वीप। क्लियर, इसको मैं थोड़ा सा छोटा कर देता हूं भाई ना, ये है हमारा अफ्रीका महाद्वीप। अब यदि अफ्रीका महाद्वीप के बारे में हम डिस्कस करें तो यहां पर क्या घटना घटित हो रही है, उससे पहले आप ये बात याद रखें कि यहां मध्य से होकर गुजर रही है हमारी क्या, दैट इज ये हमारी भूमध्य रेखा। ठीक है, अब सभी नियम आपको यहां पर अप्लाई कर देना है। ठीक है, अब भूमध्य रेखा यहां पर है तो कर्क रेखा ऊपर होगी और जो मकर रेखा है वो नीचे है। तो यहां पर अब घटना क्या घटित हो रही है देखिएगा, यहां पर हमने क्या किया है, इस वाली कंडीशन में मैंने नाम दिया था कि यह भारत में ग्रीष्म ऋतु है, और इसी समय इसी ग्रीष्म ऋतु में अब याद रखें कि ये जो उत्तर भारत का मैदान है इसमें ऊष्मन चालू हो गया है, और जब इसमें ऊष्मन चालू हुआ है तो याद रखें कि यहां पर एक प्रक्रिया होती है, एक घटना घटित होती है जिसे हम नाम देते हैं किसका, लू का। अब ये लू क्या है भाई, तो याद रखिएगा कि ये लू का मतलब हम जनरली निकाल लेते हैं कि यदि लू से किसी व्यक्ति की मृत्यु होती है तो हम ये बोलते हैं कि भाई उसकी मृत्यु किसके कारण हुई है, डिहाइड्रेशन के कारण, है ना। परंतु ये पूर्णतः सत्य नहीं है। कारण क्या है कि ये जिस स्थान में चल रही है लू, है ना, ये नॉर्थ इंडियन प्लेन वाला रीजन है, जिस स्थान में यह चल रही है एक्चुअल में वहां पर गंगा, यमुना, ब्रह्मपुत्रा, है ना, ये सिंधु नदी तंत्र, ये पूरी पूरी नदियां प्रवाहित हो रही हैं, अर्थात यहां पर जल की कमी नहीं है। तो यहां पर याद रखिएगा कि लू में यदि किसी की मृत्यु आप सुनते हैं कि यूपी में किसी व्यक्ति की मृत्यु लू के कारण हो गई, तो यह संभव नहीं है, डिहाइड्रेशन के कारण वो नहीं हुई है। बेसिकली याद रखिएगा कि ये जो लू है ना, ये लू एक प्रकार की माइक्रोवेव है और ये माइक्रोवेव करती क्या है एक्चुअल में, तो यह मानव शरीर को पेनिट्रेट करते हुए उसमें प्रवेश करती है, जिसके कारण मानव शरीर की जो सेल्स हैं वो डैमेज हो जाती हैं। आपने अपने माता पिता को सुना होगा, है ना, माता पिता को यह कहते हुए सुना होगा कि भाई गर्मी का दिन है, आ, सर पे गमछा बांध के जाओ। एक्चुअल में ये क्यों कहा जाता है? ये कहा जाता है क्योंकि ये जो लू की लपटें चलती हैं, ये माइक्रोवेव है, ये आपके शरीर से डायरेक्ट नहीं टकरानी चाहिए। यदि ये डायरेक्ट आपके शरीर को पेनिट्रेट कर गई तो आपके सेल्स क्या हो जाते हैं, डैमेज। और जब ये डैमेज होते हैं तो इससे डेथ तक हो जाती है। कारण यह है कि ये ब्लड क्लॉटिंग बना देती है। आप पाएं कि यदि मान लीजिए आप मैदानी क्षेत्र में खड़े हुए हैं कि लू कब चलेगी, आपको कैसे मालूम चलेगा कि संबंधित क्षेत्र में लू चल रही है? क्लियर? तो आप याद रखिएगा कि यदि आप प्लेन एरिया में खड़े हुए हैं, अर्थात यदि आप मैदानी भाग में हैं और मैदानी भाग का तापमान यदि 40 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा हो जाता है तो आप उसको किसकी कंडीशन बोलते हैं कि भाई यहां पर लू चलने लगी है। और यदि आप पहाड़ी क्षेत्रों में खड़े हुए हैं, अर्थात यदि आप हिल में या फिर माउंटेन रीजन में हैं, है ना, हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड वाले एरिया में यदि आप निवास करते हैं, पहाड़ी क्षेत्रों में निवास करते हैं, तो यदि यहां का तापमान सामान्यतः 30 डिग्री सेल्सियस हो जाता है तो यहां पर आप उसको किसका नाम देते हैं, लू का नाम देते हैं। बेसिकली याद रखें कि यह लू उत्तर भारत के विशाल मैदान में, दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, यूपी, बिहार वाले रीजन में और इवन पश्चिम बंगाल वाले रीजन में इतनी खतरनाक है कि इससे लोगों की मृत्यु तक होती है। हर वर्ष दिल्ली में किसी ना किसी एक आंकड़ा निकल के आता है कि लू से इस वर्ष इतने लोगों की मृत्यु हुई। कारण क्या है कि यह पूरा का पूरा एक पहाड़ी पर बसा हुआ है जिसको आप अरावली पर्वत के नाम से जानते हैं। अरावली पर्वत का ही विस्तार दिल्ली रिज था और यह दिल्ली रिज का ऊष्मन बहुत जल्दी होता है। याद रखें कि यहां पर यह पूरी घटना घटित हो रही है किसके कारण, इस आईटीसी जेड के कारण। और याद रखिएगा कि ग्रीष्म ऋतु में यह जो हीट वेव चलती है ये बहुत ज्यादा खतरनाक होती है और इसीलिए सरकार बार-बार इस प्रदेश में या फिर इस पूरे रीजन में अलर्ट जारी करती है कि भाई यहां पर आपने सुना होगा डिजास्टर मैनेजमेंट का आपके पास कई बार अलर्ट भी आता होगा, है ना, कि इस वे, इस क्षेत्र में हीट वेव चल रही है तो आप अपने घर से एक नियत समय पर बाहर निकलें और 12 से 4 के समय आप बाहर ना निकलें। कारण क्या होता है, यानी यदि आप दिल्ली के आसपास वाले एरिया में रहते हैं तो अक्सर आपने यह सुना होगा। इसका मेन रीजन क्या होता है कि एक्चुअल में जो सूर्य का प्रकाश है यह बहुत ज्यादा तीव्र पड़ता है 12 से 4 की कंडीशन में, यानी कि 12 बजे से 4 बजे के तक। तो इसीलिए यहां पर जब गर्मी का माहौल होता है या फिर जब ये हीट वेव चलती रहती है तो आपको घर से बाहर निकलने के लिए मना तक किया जाता है। क्लियर? और यहां पर जो वर्षा होती है, अर्थात यह जो स्थानीय आधार पर वर्षा हो रही है, इसी को नाम दिया जाता है बच्चे क्या, इसी को नाम दिया जाता है संवहनीय वर्षा, जिसको हम अलग अलग स्थानों पर अलग अलग नामों से जान रहे हैं। क्लियर? जैसे कि आपने कई बार आप संवहनीय वर्षा आपने देखी है परंतु यह पता नहीं होती, यानी कि उसका नाम हमें पता नहीं होता, दैट इज वाई हम इसको डिकोड नहीं कर पाते। जैसे कि आपने कई बार देखा होगा कि जिस स्थान में आपका घर है, आप मोटरसाइकिल उठाए और चार किलोमीटर आप आगे चले आए, चार किलोमीटर आगे जाने पर आपको प्रतीत होता है कि यहां पर वर्षा नहीं हो रही है और आपके घर साइड वर्षा हो रही थी। इसका मतलब क्या है कि इस वर्षा को बेसिकली नाम दिया जाता है संवहनीय वर्षा का। क्लियर, यही है स्थानीय वर्षा। इसी को कई स्थानों पर कहा जाता है आंधी और तूफान की कंडीशन। याद रखिएगा, आंधी और तूफान की कंडीशन क्या है, तो संवहनीय वर्षा जिस भी स्थान में हो रही है वहां पर दो स्थितियां, यानी कि कई बार आप देखेंगे कि आपके घर के खिड़की दरवाजे अचानक बजने लगे, है ना, ये कौन सी कंडीशन है, इसी को आप नाम देते हैं आंधी और तूफान की कंडीशन। और ये पूरी की पूरी क्रिएट होती है एक्चुअल में किसके कारण, इस निम्न वायुदाब के क्षेत्र के कारण, है ना। और कहां पर, तो उत्तर भारत के विशाल मैदानी भाग में और राजस्थान वाले एरिया में, और इवन जहां पर भी आपको आईटीसी जेड का प्रभाव देखने के लिए मिलेगा उस उस क्षेत्र में आपको ये पूरी कंडीशन देखने के लिए मिलती है। अब यदि हम लू की बात करते हैं तो बेसिकली लू या फिर आप नाम देंगे इसको कई स्थानों पर फोन कहा जाता है, कई स्थानों पर अलग अलग नामों से जाना जाता है। जैसे जब हम बेसिकली विश्व की पवनों के बारे में अध्ययन करते हैं तो विश्व की पवन में जो गर्म पवन आती है उसमें हम एक काउंट करते हैं लू, जो कि बेसिकली मानी जाती है कि ये भारत और पाकिस्तान में चलती है। चूंकि हम इंडिया में रहते हैं इसीलिए हम इसको इंडिया के कंटेक्स्ट में लू का नाम दे देते हैं। अब याद रखिएगा कि ये जो लू है ये इतनी ज्यादा भयावह क्यों होती है, एक तो माइक्रोवेव है और दूसरा रीजन यह है कि अभी वर्तमान में क्लाइमेट चेंज और जलवायु परिवर्तन के द्वारा इसमें इतना ज्यादा इतना ज्यादा हमने प्रदूषण किया, अर्थात ये जो मानव नामक पशु है इसने इतना ज्यादा प्रदूषण किया है, इतना ज्यादा जलवायु को प्रभावित किया है कि यह जो लू थी इसका प्रभाव आपको उष्ण सॉरी शीतोष्णकटिबंधीय एरिया अर्थात यूरोप तक देखने के लिए मिला। अब लू का चलना उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में अर्थात कर्क और मकर रेखा के आसपास समझ में आता है, कारण यह है कि यहां पर आईटीसी जेड का प्रभाव है। परंतु ऐसे क्षेत्रों में जहां पर इसका कोई प्रभाव ही नहीं होता है, जो कि बेसिकली शीतोष्णकटिबंधीय जलवायु वाला एरिया है, वहां पर इसके प्रभाव का क्या कारण है, तो याद रखें इसका मेन कारण आता है मानव नामक एक पशु, है ना, अर्थात इसने पूरी की पूरी जलवायु की पूरे पूरे के पूरे एनवायरमेंट को, इकोलॉजी को इतना ज्यादा इफेक्ट किया है कि आज शीतोष्णकटिबंधीय जलवायु वाले क्षेत्रों में भी इस लू का प्रभाव आपको देखने के लिए मिल रहा है। इसी के आगे यदि हम आते हैं तो याद रखें कि यह था शीतोष्णकटिबंधीय सॉरी यह था आपकी ग्रीष्म ऋतु के ही कंटेक्स्ट में। आगे आए तो यह अब हमारा कौन सा एशिया वाला मैप, और एशिया के नीचे अब बना हुआ है क्या, ऑस्ट्रेलिया वाला रीजन, और बीच में से निकल रही है दैट इज इसको नाम दिया जाएगा भूमध्य रेखा या फिर इक्वेटर लाइन। अब यदि हम देखें तो एक्चुअल में इस समय हमने समझा कि भाई भारत में क्या है, ग्रीष्म ऋतु, और यदि भारत में ग्रीष्म ऋतु है इसका मतलब यह है कि भारत उत्तरी गोलार्ध में है, मतलब कि दक्षिणी गोलार्ध में क्या आएगी, शीत ऋतु। और शीत ऋतु यदि यहां पर है, है ना, यदि इस कंडीशन में यहां पर शीत ऋतु का प्रभाव है, मतलब कि यहां का तापमान कैसा होगा, कम। और जब यहां का तापमान कम है तो आप ये डायरेक्टली बोल सकते हैं कि सर यहां का वायुदाब ज्यादा होगा, यहां का वायुदाब अधिक होगा। और मैंने क्या बताया था कि पृथ्वी पर जिस भी स्थान में अधिक वायुदाब का क्षेत्र है वहां से पवनें निम्न वायुदाब की ओर चलना प्रारंभ करेंगी। मतलब कि जलवायु शास्त्र के नियमानुसार पवनों का प्रवाह सदैव उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब क्षेत्र की ओर होगा। Is that any doubt? Answer is no, नहीं है डाउट तो कोई बात नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। और यदि आप यहां पर देखेंगे बच्चे तो अब देखिए कि इस क्षेत्र से पवन प्रवाह एक्चुअल में हो कहां पर रहा है, तो एक्चुअल में उस क्षेत्र की ओर पवन प्रवाह हो रहा है जहां पर निम्न वायुदाब के क्षेत्र का निर्माण हुआ है, अर्थात यह राजस्थान के थार का मरुस्थल। यदि आपके मन में यह डाउट आ रहा है कि सर ये तो नदर्न हेमिस्फीयर में है या फिर ये तो उत्तरी गोलार्ध में है और आप बता रहे हैं कि भाई ऑस्ट्रेलिया से ये पवन आएगी, तो भाई याद रखिएगा कि ऐसा इसलिए है क्योंकि आईटीसी जेट तो कर्क रेखा पर है ना अभी, और कर्क रेखा अकेले भारत से तो होकर गुजरती नहीं है, यह नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट से भी गुजरती है, यह अफ्रीका से भी गुजरती है और यह भारत से अर्थात यह एशिया से भी पास होती है। तो एक्चुअल में यदि देखा जाए तो इस पूरे ही एरिया में, इस पूरे ही एरिया में आपको किसका प्रभाव देखने के लिए मिल रहा है? ग्रीष्मकाल का, है ना। यानी कि यहां पर पूरे क्षेत्र में आपको निम्न वायुदाब के क्षेत्र का निर्माण देखने के लिए मिल रहा है। अब होगी यह कंडीशन कि इस ऑस्ट्रेलिया वाले रीजन से कुछ पवनें चलना प्रारंभ करेंगी जो कि एक्चुअल में कैसी हैं, ये एक्चुअल में उच्च वायुदाबीय पवन है, है ना। और उच्च वायुदाबीय पवन जब चलना प्रारंभ करेगी यहां से, तो देखिएगा जस्ट अ सेकेंड, यहां पर मैं ग्रीन कलर ले लेता हूं। जब ये उच्च वायुदाबीय पवन इस ओर चलना प्रारंभ करेगी तो अब देखिए ये निम्न वायुदाब के क्षेत्र का निर्माण हुआ कहां पर है, उत्तरी गोलार्ध में, तो यह उत्तरी गोलार्ध की ओर चलेगी। परंतु आपने पढ़ रखा है कोरियोलिस बल, और कोरियोलिस बल के परिणाम स्वरूप यह अपने प्रवाह की दिशा के, देखिए प्रवाह कहां पर हो रहा है, उत्तर की ओर, प्रवाह की दिशा के कहां मुड़ेगी, लेफ्ट हैंड साइड, है ना। तो ये लेफ्ट हैंड साइड मुड़ेगी, और जब ये लेफ्ट हैंड साइड मुड़ेगी और जब ये प्रवेश करेगी एक्चुअल में कहां पर, उत्तरी गोलार्ध में, तो उत्तरी गोलार्ध में ये मुड़ेगी लेफ्ट हैंड साइड। अब मैं एक बार इसको कंप्लीट कर देता हूं मैं आपको। तो एक्चुअल में ये भारत में कुछ इस प्रकार से प्रवेश करेगी, और चूंकि ये भारत में इस दिशा से प्रवेश कर रही है, दैट इज वाई इसे क्या नाम दिया जाता है, इसे नाम दिया जाता है southwest monsoon. अब यदि मैं आपको एक शॉकिंग करने वाली बात बताऊं तो याद रखें कि यहां पर अब भारत की कंडीशन तो हमने समझ ली, इसके अलावा यदि हमने इसको थोड़ा सा विस्तृत और करें तो और क्या घटना हो रही है भाई, तो ऐसा नहीं है कि केवल और केवल यहां पर आपको क्या देखने के लिए मिल रहा है, यह थार के डेजर्ट का सॉरी थार के डेजर्ट गर्म देखने के लिए मिल रहा है, या फिर यहां पर सॉरी निम्न वायुदाब का निर्माण देखने के लिए मिल रहा है। अपितु एक और घटना यहां पर घटित ये हो रही है कि दैट इज ये है हमारा पेनिनसुलर इंडिया वाला रीजन, ये आता है हमारा प्रायद्वीपीय भारत या फिर पेनिनसुलर इंडिया वाला क्षेत्र। और यदि आप इस पेनिनसुलर इंडिया की बात करते हैं तो याद रखें कि ऊपर की ओर आपको क्या मिल रहा है, दैट इज ये है हमारा हिमालय वाला रीजन। और यदि आप हिमालयन क्षेत्रों की बात करें तो बच्चे यहां पर याद रखो कि एक्चुअल में इसके ऊपर वाला एरिया अर्थात दैट इज इस वाले क्षेत्र में आपको क्या मिलेगा, तिब्बतियन प्लेट्यू। और मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था कि यहां पर आईटीसी जेट के प्रभाव के कारण और एक नेचुरल नियम के परिणाम स्वरूप इसका भी ऊष्मन हो रहा है, अर्थात यहां से जो पवनें चलना प्रारंभ हो रही हैं एक्चुअल में यह भी जलवाष्पन की क्रिया के परिणाम स्वरूप ऊपर जा रही हैं और यही ऊपर जाकर क्या कर रही हैं, एक स्ट्रीम या फिर एक सेल का फॉर्मेशन कर रही हैं, जिसको आप त्रिकोशिकीय वायुमंडलीय परिसंचरण के डायग्राम अनुसार समझ सकते हैं। परंतु इसको मैं डायरेक्टली समझाने का यदि आपको प्रयास करूं तो इस तिब्बत के पठार का ऊष्मन हो रहा है, just a second, that is Tibetan plateau. यहां पर तिब्बत के पठार पर उच्च तापमान के कारण, मैं इसको नोट डाउन कर देता हूं, अब ये दोनों ही मैप के अकॉर्डिंगली हम समझने का प्रयास करेंगे। तिब्बत पठार पर उच्च तापमान या फिर उच्चतम तापमान, और उच्चतम तापमान क्यों है भाई यहां पर, क्योंकि एक्चुअल में यह चट्टानी संरचना है, यह पठार है, पठारी भूभाग है, तो इस हिसाब से तो हिमालय का तापमान भी अधिक होना चाहिए था, नहीं। कारण क्या है कि हिमालय हिमाच्छादित क्षेत्र है और इसकी ऊंचाई बहुत ज्यादा है, दैट इज वाई कि यह यहां पर इसका तापमान उच्च नहीं हो पाता, परंतु यहां पर तिब्बत के पठार का ऊष्मन हो जाता है। और याद रखिएगा कि इसी तिब्बत के पठार के ऊष्मन के कारण ही एक जेट स्ट्रीम का निर्माण होता है, जिसे पश्चिमी विक्षोभ बिल्कुल नहीं कहते हैं, इसे कॉल किया जाता है बच्चे सोमालियन जेट स्ट्रीम। अब यही सोमालियन जेट स्ट्रीम आपको याद रखना है, कारण यह है कि इसका बहुत भरपूर प्रयोग आपको अंदर देखने के लिए मिलेगा, अर्थात इसी वीडियो में आगे की तरफ इसी इसी का प्रयोग या फिर ये एक पवन के द्वारा आप समझ पाएंगे कि एक्चुअल में किस प्रकार भारत में दूसरी शाखा वर्षा कराती है। क्लियर? तो याद रखें कि तिब्बत के पठार का ऊष्मन होता है और इसी ऊष्मन के कारण सोमालियन जेट स्ट्रीम का निर्माण होता है, और यही सोमालियन जेट स्ट्रीम आगे चलकर बहुत ही ज्यादा कारगर साबित होने वाली है इस पूरे indian monsoon के लिए। चलिए, अब हुआ ये कि भाई आईटीसी जेट शिफ्ट हुआ एक्चुअल में कहां पर, आईटीसी जेट शिफ्ट हुआ राजस्थान के डेजर्ट में, हिमालय के नीचे उत्तर भारत का विशाल मैदान गर्म हुआ, इसका भी ऊष्मन हुआ, तिब्बतियन प्लेट्यू का भी ऊष्मन हुआ, और ऑस्ट्रेलिया से प्रवाहित होने वाली उच्च वायुदाबीय पवनें यहां पर मुड़ी और कोरियोलिस बल के कारण इन्होंने लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड टर्न लेते हुए भारत में प्रवेश किया। और जब ये भारत में प्रवेश करी तो ये जिस दिशा से प्रवेश करती हैं उस दिशा को एक्चुअल में कहा जाता है उत्तर, सॉरी, उस दिशा को कहा जाता है दक्षिण पश्चिम दिशा। और इसीलिए जो भारतीय monsoon है इसे क्या नाम दिया जाता है, बेसिकली इसे नाम दिया जाएगा southwest monsoon का, अर्थात ये बनकर तैयार होती है हमारी एक शाखा जिसे हम नाम देते हैं southwest monsoon का। अब देखिए कि एक्चुअल में यह southwest monsoon जब भारत में पहुंचेगा, देखिए अब यहां पर इस मैप को मैं अपने अकॉर्डिंगली करते जाऊंगा भाई, यहां से जब यह southwest monsoon भारत में पहुंचा तो भारत में पहुंचने की कंडीशन में अब भारत के विशेष आकार के कारण यह दो पार्ट्स में डिवाइड होगा।
और ये दो पार्ट्स कौन से होंगे? तो एक कहलाएगा इसमें से अरब सागर शाखा और एक शाखा इसकी कहलाएगी बंगाल की खाड़ी सागर शाखा। परंतु आपको पता है कि भाई भारत के पश्चिमी भाग पर एक माउंटेन रेंज का विस्तार आपको देखने के लिए मिलता है और इस माउंटेन रेंज को कहा जाता है पश्चिमी घाट पर्वत। और यहां से यदि आपने Indian Geography की सीरीज देखी है तो आधी कहानी तो आपके माइंड में पहले से ही सेटल डाउन है, अर्थात जो जो कहानी मैंने पीछे बता रखी है। बाकी की स्टोरी यहां पर सुनिए भाई। तो यहां पर है पश्चिमी घाट पर्वत। अब इस पश्चिमी घाट पर्वत से जब ये पवन टकराएगी तो ये वर्षा कराएगी। उससे पूर्व याद रखें कि इस शाखा को नाम दिया जाएगा दैट इज कॉल्ड अरब सागर शाखा। क्लियर। और फिर जब आप इससे आगे बढ़ते जाएंगे, है ना, यानी कि इसी के दूसरी ओर जब आप देखेंगे तो यह जो शाखा है एक्चुअल में यह शाखा हमारी क्या कहलाएगी, दैट इज कॉल्ड बंगाल की खाड़ी सागर शाखा। अब जरा देखने का प्रयास करिएगा और समझने का प्रयास करिएगा कि कोई भी पवन यदि किसी क्षेत्र में प्रवाहित हो रही है और यदि वो मानसूनी पवन है और यदि उसे वर्षा करानी है तो वर्षा कराने के लिए एसेंशियल रिक्वायरमेंट इज कि वो किसी माउंटेन से टकराए, टकरा कर उसके सहारे वो ऊपर जाए और ऊपर जाने पर इसका तापमान घटे और तापमान घटने के परिणाम स्वरूप इसमें संघनन की क्रिया हो और संघनन की क्रिया के परिणाम स्वरूप फिर मेघों का निर्माण होना चाहिए और मेघों के निर्माण के पश्चात यहां पर वर्षा होनी चाहिए। यानी कि माउंटेन से टकराना या फिर किसी किसी भी भूमि से टकराना इज एसेंशियल रिक्वायरमेंट। और यदि ऐसा नहीं हो रहा है तो शायद हो सकता है कि वहां पर वर्षा ना हो, है ना, या फिर शायद हो सकता है कि वहां पर कुछ और गतिविधि प्रारंभ होने वाली हो। अब इन दोनों ही बातों पर यदि हम डिस्कस करें तो याद रखिएगा कि ये जो हमारी अरब सागर शाखा है, है ना, ये जो अरब सागर शाखा है ये टकराती है किससे? सबसे पहले पश्चिमी घाट पर्वत से। और जब यह पश्चिमी घाट पर्वत से टकराती है तो अपनी आधे से अधिक वर्षा एक्चुअल में यह किस क्षेत्र में कराती है? तो याद रखिएगा पश्चिमी घाट पर्वत के पश्चिमी पार्ट में। इसको मैं हाईलाइट कर कर लिख रहा हूं, आप समझ जाइएगा। यह है पश्चिमी घाट पर्वत का पश्चिमी साइड और यहां पर यह शाखा सर्वाधिक वर्षा कराती है। इसीलिए आपने एक बात सुनी होगी कि जब भी आप सुनते हैं कि भारत में monsoon का आगमन हुआ, monsoon का आगमन होता नहीं है कि मुंबई में बाढ़ आ जाती है। कारण क्या है कि यहां आइलैंड वाले चैप्टर में मैंने बताया था कि यदि आप मुंबई के बारे में बात कर रहे हैं तो मुंबई एक्चुअल में एक आइलैंड है, यानी कि मुंबई की स्थिति द्वीपीय है। मुंबई की बात कर रहा हूं मैं, मुंबई की स्थिति एक द्वीपीय है और यह मुंबई बसा हुआ है एक्चुअल में किस द्वीप पर, इसको नाम दिया जाता है दैट इज कॉल्ड सालसी द्वीप। क्लियर, सालसी द्वीप, है ना। अब एक्चुअल में ये जो सालसी द्वीप था यह सात द्वीपों का समूह था, ये यानी कि ये सात द्वीपों में से एक द्वीप है सालसी। क्लियर, इस पूरे द्वीप समूह को कहा जाता था Elephanta group of island, Elephanta द्वीप समूह। और फिर बाद में इसके सभी द्वीप टूटकर अलग हो गए और फिर अब जो शेष बच गया है दैट इज कॉल्ड, इसे नाम दिया जाता है सालसी द्वीप। और इसीलिए मुंबई में या फिर पश्चिमी घाट पर्वत के पश्चिम में जब बाढ़ आती है तो पश्चिमी घाट पर्वत के पश्चिम में बाढ़ आने के परिणाम स्वरूप सबसे पहले डूबता है तो कौन? यही मुंबई वाला क्षेत्र। अब याद रखें कि यहां पर केवल मुंबई की ही बात नहीं, अपितु वह सभी क्षेत्र जो कि पश्चिमी घाट पर्वत के पश्चिम में वेस्टर्न घाट माउंटेन के वेस्टर्न पार्ट में मौजूद हैं, वहीं उन सभी इलाकों में सर्वाधिक वर्षा होती है। अर्थात यह क्षेत्र माना जाता है या फिर जाना जाता है अपने सर्वाधिक वर्षा के लिए। जस्ट अ सेकेंड, इसको मैं यहां पर नोट डाउन करता हूं कि अरब सागर शाखा सबसे पहले पश्चिमी घाट पर्वत से टकराकर इसके पश्चिमी घाट में, इसके पश्चिमी ढाल पर सर्वाधिक वर्षा कराती है। और यह सर्वाधिक वर्षा लगभग कितनी होती है तो याद रखें इसको कहा जाता है या फिर मापा जाता है 200 सेंटीमीटर। और याद करो मृदा वाला चैप्टर, यानी कि मैंने, मैं बार बार बोलता हूं कि जब आप UPSC की प्रिपरेशन करते हैं तो वहां पर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है इंटरलिंकिंग की आप एक टॉपिक को दूसरे टॉपिक के साथ किस प्रकार इंटरकनेक्ट कर रहे हैं। तो जब आपने monsoon पढ़ा तो monsoon में एक्चुअल में यदि सर्वाधिक वर्षा हो रही है तो यह सर्वाधिक वर्षा कितनी मानी जाएगी? यह मानी जाती है 200 सेंटीमीटर। और जब यहां पर 200 सेंटीमीटर होगी तो यहां पर मृदा का निक्षालन प्रारंभ होगा। और दैट इज वाई कि यहां पर इस क्षेत्र में जो मृदा मिलेगी उस मृदा को आप क्या नाम देंगे? यहां पर मिलने वाली मृदा होती है लेटराइट मृदा। और ये लेटराइट मृदा बेसिकली कैसी मानी जाएगी? अनुपजाऊ। कारण यह है कि यहां पर जितने भी प्रकार के पोषक तत्व थे उनका निक्षालन हो चुका है, उन वे पानी के साथ मिलकर बह गए हैं। अर्थात यह उतनी उपजाऊ नहीं होगी, परंतु वहां कुछ फसलें हैं जिनके लिए बेहद ही उपजाऊ मानी जाएगी, जैसे कि लाइक हो सकता है कपास या फिर हो सकती है प्याज। इसके अलावा और भी कई फसलें मानी जाती हैं, जैसे कि कॉफी के लिए ये काफी उपयोगी मानी जाती है। अब यदि हम आगे आए तो याद रखिएगा कि यह अरब सागर शाखा ने अपने साथ जितनी भी जलवाष्प लाई थी उस जलवाष्प को या फिर उससे आधे से अधिक जलवाष्प को इसने निकाल दिया या फिर छोड़ दिया है किस एरिया में? वेस्टर्न घाट माउंटेन के वेस्टर्न पार्ट में। और जैसे ही जैसे अब ये आगे बढ़ेगी तो याद रखिएगा कि यहां पर आगे बढ़ने पर इस सॉरी इस शाखा की इंटेंसिटी में फर्क आएगा, इस शाखा का प्रभाव धीरे धीरे कम होगा और जैसे जैसे ये आगे बढ़ती जाएगी तो बेसिकली ये जो अरब सागर शाखा है ये पूरे ही भारत में या फिर संपूर्ण भारत में वर्षा कराएगी, है ना। ये एमपी में कराएगी, छत्तीसगढ़ में कराएगी, परंतु जैसे जैसे ये आगे बढ़ती जाएगी तो इसमें जलवाष्प की मात्रा की कमी होने के कारण अब ये उतनी अधिक वर्षा नहीं कराएगी जितनी वेस्टर्न घाट माउंटेन के वेस्टर्न पार्ट में कराई है। दैट इज वाई कि इस एरिया में, है ना, यहां पर आपको एक क्षेत्र का विकास देखने के लिए मिलेगा और इस क्षेत्र को बेसिकली नाम दिया जाता है क्या? इसे नाम दिया जाता है वृष्टि छाया प्रदेश का, अर्थात रेन शैडो जोन का इसे नाम दिया जाता है, है ना। यानी कि वृष्टि छाया प्रदेश क्या होता है भाई? वृष्टि छाया प्रदेश का अर्थ है एक राज्य का एक राज्य के यदि आप दो भागों को देख रहे हैं तो एक भाग में यदि अपेक्षाकृत ज्यादा वर्षा हो रही है और दूसरे भाग में अपेक्षाकृत यदि कम वर्षा आपको देखने के लिए मिल रही है तो इसमें आपको क्या देखने के लिए मिलेगा, वृष्टि छाया प्रदेश या फिर रेन शेडो जोन आप उस संबंधित क्षेत्र को नाम देते हैं। अब याद रखें कि यहां पर वृष्टि छाया प्रदेश में यदि आपसे लोकेशन वाइज पूछ लिया जाता है तो आप किसको ना ध्यान में रखेंगे, तो पुणे। यदि आप पुणे को देखते हैं तो पुणे में बिल्कुल अलग सिचुएशन आपको देखने के लिए मिलती है कि भाई पुणे में जल की बहुत ज्यादा कमी है। और इसका मतलब क्या है, इसका मेन रीजन क्या है कि जो पुणे है एक्चुअल में ये दक्कन प्लेट्यू पर स्थित है, है ना। वैसे तो पूरा का पूरा महाराष्ट्र महाराष्ट्र, कर्नाटक, दक्षिण भारत दक्कन पठार पर बना हुआ है, परंतु यहां पर जो दक्कन प्लेट्यू है इसकी मेन समस्या यह है कि यह सर्वाधिक कठोर चट्टानों से निर्मित है और कठोर चट्टानी संरचना होने के कारण ही यहां पर जो वर्षा जल है यह भूमिगत नहीं हो पाता, और जब यह भूमिगत नहीं हो पाता है तो इस कंडीशन में, इस कंडीशन में जो वाटर लेवल है यह मैच नहीं होता या फिर वाटर लेवल बहुत कम मिलता है, और जब वाटर लेवल कम होता है तो यहां पर जल की आपूर्ति नहीं हो पाती और यहां का जल का महत्वपूर्ण स्रोत माना जाता है क्या, वर्षा जल। तो इसीलिए पश्चिम भाग की अपेक्षा पूर्वी भाग में या फिर मध्य भाग में कम वर्षा हो रही है, दैट इज वाई इसे क्या कॉल कर लिया जाता है, वृष्टि छाया प्रदेश या फिर रेन शेडो जोन कॉल कर लिया जाता है। अब जहां पर यह अरब सागर शाखा सर्वाधिक टकरा कर किससे वर्षा करा रही है, सॉरी पश्चिमी घाट पर्वत से टकराकर सर्वाधिक वर्षा करा रही है और आगे जाने पर यह संपूर्ण भारत में वर्षा करा रही है। इसको भी मैं नोट डाउन करता हूं कि भाई यह अरब सागर शाखा वास्तविकता में संपूर्ण भारत में वर्षा कराती है, संपूर्ण भारत में वर्षा करा रही है। वहीं पर बंगाल की खाड़ी सागर शाखा ने अभी तक वर्षा कराना प्रारंभ भी नहीं किया है। क्लियर, मतलब कि अब यह वर्षा कब कराएगी, तो याद रखिए कि यहां पर यह अरब सागर शाखा वास्तविकता में अभी तक वर्षा कराना प्रारंभ नहीं किया है और यह वर्षा कराएगी भी नहीं। अर्थात यह है हमारा क्या, यह एरिया आता है पूर्वी घाट पर्वत का, और यह पूर्वी घाट पर्वत के समानांतर हो जाती है। और जब यह पूर्वी घाट पर्वत के समानांतर होती है तो फिर याद रखिएगा कि यहां से एक विंड चलती है, एक पवन चलती है, और इस पवन को नाम दिया जाता है सोमालियन जेट स्ट्रीम का। यह कुछ इस प्रकार से चलती हुई आपको नजर आएगी। जस्ट अ सेकेंड, अब ये ओवरलैप हो जाएगा, दैट इज वाई मैं ऐसा इसको बना दे रहा हूं। ये इस प्रकार से आपको चलती हुई देखने के लिए मिलेगी। अब सबसे बड़ी बात कि इसे सोमालियन जेट स्ट्रीम ही क्यों कॉल किया जा रहा है, गुजर रही है भारत के ऊपर से, भाई भारत की जेट स्ट्रीम नाम दे देते। तो इसका मेन रीजन बच्चे ये है कि एक्चुअल में यह सोमालिया की ओर जा रही है, है ना। सोमालिया की ओर जाने का तात्पर्य यहां पर क्या हुआ भाई, सोमालिया की ओर जाने का यहां पर जस्ट अ सेकेंड इसको मैं कंप्लीट कर लूं एक बार, है ना। सोमालिया की ओर जाने का तात्पर्य यह हुआ कि ये मैंने बनाया था वर्ल्ड मैप, और यदि वर्ल्ड मैप के अकॉर्डिंगली आप देखेंगे तो ये जो तिब्बतियन प्लेट्यू का ऊष्मन हुआ है ना, इस तिब्बत के पठार के ऊष्मन के कारण यहां से एक जेट स्ट्रीम ने चलना प्रारंभ किया और यह जेट स्ट्रीम ऐसे भारत को क्रॉस करते हुए एक्चुअल में कहां निकल रही है, सोमालिया के समीप जा रही है। और सोमालिया कहां पर है, तो यह आता है यह वाला भाग कहलाता है that is horn of Africa वाला रीजन। और इस हॉर्न ऑफ अफ्रीका में एक्चुअल में दो तीन देश आते हैं, जैसे कि एक आता है सोमालिया, एक आता है इरिट्रिया और एक आता है जिबूती, हॉर्न ऑफ अफ्रीका वाले क्षेत्र में। और यहां पर जा क्यों रही है? क्योंकि यहां पर भी एक्चुअल में हुआ है निम्न वायुदाब के क्षेत्र का निर्माण और इस निम्न वायुदाब क्षेत्र की ओर यह उच्च वायुदाबीय पवन जा रही है। अब ये आई कहां से है? तो मैंने पहले ही बताया है कि भाई तिब्बत के पठार का ऊष्मन हुआ और तिब्बत के पठार के ऊष्मन के कारण सोमालियन जेट स्ट्रीम का निर्माण हुआ और यही सोमालियन जेट स्ट्रीम अब आगे की ओर बढ़ते हुए यह कहां तक जाएगी? तो यह अफ्रीका तक प्रवेश करेगी। परंतु अफ्रीका में प्रवेश करने के क्रम से पूर्व ही, अफ्रीका में प्रवेश करने के क्रम से पूर्व ही अब होती यह घटना है कि इसके सामने आ जाती है यह बंगाल की खाड़ी सागर शाखा। देखिए यह है हमारी बंगाल की खाड़ी सागर शाखा और इसको पुश करने का कार्य करती है कौन? यह सोमालियन जेट स्ट्रीम। तो एक्चुअल में यह बंगाल की खाड़ी सागर शाखा अब टकराती है पूर्वी घाट पर्वत से और फिर वर्षा होती है कहां पर? इस पूर्वी तटीय क्षेत्र में। और यह होता किसके कारण है? तो यह सभी पूरी की पूरी घटना इस सोमालियन जेट स्ट्रीम के कारण ही घटित हो रही है। दैट इज यह है हमारी Somalian jet stream. Is that clear? और यदि इतना क्लियर है तो देखिएगा इस पूरी घटना को क्या नाम दिया जाएगा? इस पूरी घटना को नाम दिया जाएगा भारत में monsoon का। परंतु यहां पर एक टर्म छूटा है हमारा, है ना। देखिएगा अब हुआ यह था, आईटीसी जेड शिफ्ट हो गया था राजस्थान में, तिब्बत के पठार का ऊष्मन हुआ था, उसके कारण सोमालियन जेट स्ट्रीम का निर्माण हुआ था, उत्तर भारत के विशाल मैदान का भी ऊष्मन हुआ था, जिसके कारण ऑस्ट्रेलिया से चलने वाली स्थानीय पवनों ने भारत की ओर मोड़ किया था या फिर रुख किया था। और जब यह भारत की ओर रुख हुई थी या फिर इनका रुख भारत की ओर हुआ, तो इस कंडीशन में बच्चे, इस कंडीशन में एक्चुअल में भारत में दक्षिण पश्चिम दिशा से monsoon का आगमन हुआ, जो कि भारत के विशेष आकार के कारण दो पार्ट्स में डिवाइड हुआ या फिर दो पार्ट्स में बट गया। और दो पार्ट्स में बटने के कारण एक शाखा कहलाई अरब सागर शाखा, दूसरी आई बंगाल की खाड़ी सागर शाखा, और इसी बंगाल की खाड़ी सागर शाखा को पुश किया एक्चुअल में किसने? इस सोमालियन जेट स्ट्रीम ने। और इसने एक तो कराई पूर्वी तटीय क्षेत्र में वर्षा और दूसरा ये पहुंची फिर सर्वप्रथम कहां पर? नॉर्थ ईस्टर्न वाले पार्ट में। और नॉर्थ ईस्ट वाले पार्ट में पहुंचकर इसने सबसे ज्यादा वर्षा, जस्ट अ सेकेंड, इसने सर्वाधिक वर्षा कराई कहां पर? तो मेघालय वाले एरिया में, अर्थात सर्वाधिक वर्षा इसने मेघालय में कराई। और फिर आप देखेंगे कि भाई सर्वाधिक वर्षा मेघालय के किस क्षेत्र में, तो आप पाएंगे चेरापूंजी मौसिनराम वाले एरिया में। मेघालय के एक स्थान है जिसको नाम दिया जाता है चेरापूंजी, या फिर इसी को नाम दिया जाता है चेरापूंजी, जो कि आता है मौसिनराम के अंतर्गत। जस्ट अ सेकेंड, इसको थोड़ा सा शिफ्ट करना पड़ेगा मुझे।
चेरापूंजी मौसिनराम के अंतर्गत, याद रखिएगा भाई, है ना, यहाँ पर स्पेस नहीं बची है मेरे पास। चलिए अब यदि हम आगे आए तो ये सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र है। अब थोड़ा सा हम कंपैरिजन कर लेते हैं। कंपैरिजन किस प्रकार से, तो समझने का प्रयास करिएगा कि देखो यहां पर हमने बोला है कि अभी अरब सागर शाखा आगे की ओर गई थी, अब अरब सागर शाखा आगे की ओर गई, भाई मान लिया हमने, ठीक है। क्या ये राजस्थान में वर्षा कराई है? अब यदि ऐसा हो रहा है तो राजस्थान में भी वर्षा हो रही होगी, और यदि राजस्थान में वर्षा हो रही है तो थार के मरुस्थल का विस्तार कैसे? तो याद रखें कि यहां पर एक्चुअल में आपको एक पहाड़ी विद्यमान दिखाई देती है, और इस पहाड़ी को या फिर इस पर्वत श्रेणी को क्या नाम दिया जाता है? इसे हमारे द्वारा नाम दिया जाता है that is Aravalli range. Clear, ये है हमारी पूरी की पूरी अरावली रेंज। और जब ये अरावली रेंज को आप देखेंगे, जिस पर अभी ग्रेट ग्रीन वॉल प्रोजेक्ट चल रहा है, इसको मैंने एक्चुअल में हिमालय तक बना दिया है, परंतु आप समझदार हैं कि ये बट ऑब्वियस है कि हिमालय तक नहीं है, ये कुछ इस प्रकार से है। क्लियर, हाँ, आगे की ओर जाने पर या दिल्ली तक वाले रीजन में आपको देखने के लिए मिलेगी। अब यहां पर समझिएगा कि ये जो एक्चुअल में अरावली है, इससे ये पवनें टकराती ही नहीं है, है ना, ये अरावली पर्वत के समानांतर हो जाती हैं, और अरावली पर्वत के समानांतर होने के कारण ही आपको थार के मरुस्थल का विस्तार राजस्थान में देखने के लिए मिलेगा। पश्चात इसके ये आगे की ओर बढ़ेंगी और आगे की ओर बढ़ते हुए ये शिवालिक रेंज मध्य हिमालय से टकराएंगी और फिर वहां से टकराकर ये समानांतर हो जाएंगी और इसके पश्चात यह संपूर्ण उत्तर भारत के मैदान में वर्षा कराएंगी। अब एक बात और समझिएगा यहां पर कि ये नॉर्थ ईस्ट तक जब पहुंचेंगी ना, तो नॉर्थ ईस्ट तक पहुंचते पहुंचते इनमें जलवाष्प की मात्रा समाप्त हो जाएगी, और जब इनमें जलवाष्प की मात्रा समाप्त हो जाएगी तो नॉर्थ ईस्ट में यह वर्षा नहीं करा पाएंगी। और यदि इस हिसाब से हम समझें तो जब ये लद्दाख वाले एरिया तक जाएंगे, अर्थात दैट इज यदि मैं यहां पर भारत का मैप ड्रॉ करूं, है ना, जैसे कि लाइक ये जस्ट अ सेकेंड, है ना, ये यदि मैं यहां पर भारत का मैप ड्रॉ करता हूं तो भारत के मैप के अकॉर्डिंगली अब ये उत्तर की ओर जाती जा रही है। जस्ट अ सेकेंड, यहां पर आपको भारत का मैप एसेंशियल रूप से बनाते हुए आना चाहिए। मैंने पहले भी अपने वीडियोस में बताया हुआ है, क्योंकि ये काम को आसान कर देंगे, आपके समझने की क्षमता को बढ़ा देंगे। ठीक है, यदि ये ऐसा है तो यहां से आ रहा है, अब मैं इसको छोटा कर देता हूं, है ना, यानी कि यहां पर मैंने बीच में रखा और यहां से मैंने प्रवेश कराई क्या, दक्षिण पश्चिम monsoon की शाखा दो पार्ट्स में डिवाइड हुई और ये लगातार बढ़ती जा रही है कुछ इस प्रकार से। अब जैसे जैसे ये ऊपर की ओर बढ़ेगी तो ये हिमालय तक भी आएगी, तो ये लद्दाख वाले एरिया में भी तो वर्षा कराएगी, है ना। परंतु जब ये लद्दाख वाले एरिया तक पहुंचेगी तो इसमें जो जल सॉरी इसमें जो जलवाष्प की मात्रा है ये बट ऑब्वियस है ना कि थोड़ी कम हो जाएगी। और जब इसमें जलवाष्प की मात्रा कम हो जाएगी तो जरा आप ध्यान से देखिएगा बच्चे कि एक्चुअल में घटना क्या हो रही है कि यह बंग अरे यार हाँ, यह बंगाल की खाड़ी सागर शाखा इस एरिया में पहुंचकर सर्वाधिक वर्षा करा रही है। मतलब कि इस एरिया में जब आप देखोगे तो यहां पर यहां पर बंगाल की खाड़ी सागर शाखा कम क्षेत्रफल में अधिक वर्षा करा रही है और यहां पर जो अरब सागर शाखा है यह अधिक क्षेत्रफल में कम वर्षा करा रही है। इसको आप नोट डाउन करिएगा, है ना। ये घुमाने वाले क्वेश्चंस आपसे अवश्य पूछे जाते हैं। दैट इज ये है हमारी अरब सागर शाखा और एक आती है बंगाल की खाड़ी सागर शाखा। तो इसका जो एरिया है अर्थात जो इसका क्षेत्रफल रहेगा, यह क्षेत्रफल इसका ज्यादा है, परंतु याद रखिएगा कि जो यहां वर्षा का घनत्व है यह घनत्व कम रहेगा। क्लियर, यानी कि वर्षा कम होगी परंतु ज्यादा क्षेत्रफल में होगी। और यहां पर इसका उल्टा हो जाएगा कि भाई यहां पर इसका क्षेत्रफल कम रहेगा, क्षेत्रफल कम है परंतु जो वर्षा का घनत्व है यह ज्यादा हो जाता है। इसका अर्थ क्या हुआ कि बंगाल की खाड़ी सागर शाखा कम क्षेत्रफल में अधिक वर्षा कराती है और इसी के विपरीत जो अरब सागर शाखा है यह अधिक क्षेत्रफल में कम वर्षा कराती है। दैट इज वाई कि यहां मेघालय वाले एरिया में, यहां पर आपको देखने के लिए मिलता है मेघालय, और मेघालय राज्य के चेरापूंजी मौसिनराम वाले एरिया में आपको सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र देखने के लिए मिलता है। और उसी के विपरीत याद रखें, उसी के विपरीत आपको इस लद्दाख वाले रीजन में एक स्थान मिलेगा दैट इज कॉल्ड लेह, है ना। ये लेह भारत का सबसे कम वर्षा वाला क्षेत्र है, अर्थात यह है हमारा लेह वाला क्षेत्र। Just a second, that is इसको नाम दिया गया है लेह, है ना, जो कि लद्दाख की राजधानी भी है। अब शीतकालीन है या ग्रीष्मकालीन है, आप ये मुझे कमेंट सेक्शन में अवश्य बताएं। बिल्कुल जनरल नॉलेज का क्वेश्चन है, इसका आंसर मैं एक्सपेक्ट करूंगा आपसे। और यह है मेघालय वाला क्षेत्र, है ना। अब यहां से मैं क्या बताना चाह रहा हूं भाई, है ना, यहां से मैं बताना यह चाह रहा हूं कि यदि आप भारत को थोड़ा सा साइंटिफिकली देखने का प्रयास करें तो जरा समझने का प्रयास करिएगा कि एक्चुअल में यदि मैं भारत में आपसे डायरेक्टली एक क्वेश्चन कर लेता हूं कि बताइए सबसे कम वर्षा और सबसे अधिक वर्षा क्या कहां पर होती है, या फिर मैं आपसे ये क्वेश्चन कर लेता हूं कि भारत में पश्चिम से पूर्व की ओर जाने पर वर्षा के घनत्व में या फिर वर्षा के आयतन में क्या डिफरेंस देखने के लिए मिलता है। तो आप मुझे क्या बताएंगे कि भाई भारत में पश्चिम से पूर्व की ओर जाने पर, जस्ट अ सेकेंड, भारत में पश्चिम से पूर्व की ओर जाने पर अर्थात वेस्ट टू ईस्ट जाने पर जो वर्षा घनत्व है यह लगातार बढ़ता हुआ देखने के लिए मिलेगा। इसको डायरेक्टली आप डिफाइन किससे करेंगे कि सबसे अधिक वर्षा वाला क्षेत्र अर्थात दैट इज मेघालय आपको दिखाई देता है ईस्टर्न पार्ट में, और सबसे कम वर्षा वाला क्षेत्र दैट इज लेह जो कि लद्दाख की राजधानी है, है ना। ग्रीष्मकालीन है या शीतकालीन है, कमेंट में बताइएगा। क्लियर, ये हमको देखने के लिए मिलता है कहां पर, पश्चिमी भाग में, है ना। मतलब कि भारत में पश्चिम से पूर्व की ओर जाने पर वर्षा घनत्व में क्या आता है, वर्षा घनत्व में बढ़ोतरी आपको देखने के लिए मिलती है। तो यहां पर याद रखें कि यह घटना कब की थी, 21 जून को, जब हमारा यह आईटीसी जेड कर्क रेखा पर शिफ्ट हुआ और कर्क रेखा पर शिफ्ट होने के कारण ही यहां से ये पवनें आई और इन्होंने भारत में monsoon लाया और भारत में monsoon की ये पूरी की पूरी ये कंडीशन यहां पर क्रिएट हुई। और यदि इतना समझ में आया हो तो याद रखें कि अब ये कंडीशन कब तक चल रही है, तो लगभग आप देखेंगे अगस्त सितंबर माह तक यही कंडीशन आपको देखने के लिए मिल रही है। पश्चात इसके एक घटना अलग से ये घटित हो रही है कि इस समय जो हमारा आईटीसी जेड था, यह आईटीसी जेड का मूवमेंट इस वाले क्षेत्र से अब वापस से नीचे की ओर होने लगा। अर्थात अब तीसरी कंडीशन आपको देखने के लिए मिलेगी कि अब आईटीसी जेड पुनः शिफ्ट हो गया है 23 सितंबर को, कहां? भूमध्य रेखा पर। और जब 23 सितंबर को भूमध्य रेखा पर शिफ्ट हो गया है, मतलब कि अब अगली डेट आएगी और अब ये कहां पर प्रवेश करेगा, अब प्रवेश करेगा ये उत्तरी, सॉरी, अब ये प्रवेश करेगा दक्षिणी गोलार्ध में। और जब यह दक्षिणी गोलार्ध में प्रवेश करेगा तो इस कंडीशन को नाम दिया जाएगा बेसिकली क्या, शीत ऋतु का। अर्थात अब यहां पर मैं डायरेक्टली लिखता हूं भाई कि अब इक्कीस, सॉरी, ट्वेंटी थर्ड ऑफ सितंबर के पश्चात, 23 सितंबर के पश्चात आईटीसी जेड ऑस्ट्रेलिया में शिफ्ट होगा या फिर ये मकर रेखा की ओर जाएगा। और जब मकर रेखा की ओर जाएगा तो आप पाएंगे कि भारत में धीरे धीरे तापमान में कमी आएगी। और जब ये तापमान में धीरे धीरे कमी आएगी तो इसको हम क्या बोलेंगे कि भाई भारत में हो रहा है शीत ऋतु का आगमन। और फिर आप क्या पाएंगे भाई, यहां पर अब आप देखेंगे कि भारत में 22 दिसंबर के आसपास अच्छी कड़ाके की ठंड पड़ने लगी है, है ना, अच्छे मस्त झूम के सावन तो नहीं है, सॉरी, बिल्कुल अच्छे से झूम के, यानी कि जितनी भी आप रजाइयां ओढ़ सकते हैं उतनी रजाइयां आप ओढ़िए। जनवरी माह में यह और ज्यादा ठंड आएगी। क्लियर, मतलब कि ये 22 दिसंबर के आसपास की डेट में यह जो आईटीसी जेड है यह अपने आप को ऑस्ट्रेलिया शिफ्ट कर लेगा। अब जो भारत के कंटेक्स्ट में घटना घटित हो रही होगी यही घटना अब ऑस्ट्रेलिया में आप पाएंगे। क्लियर, मतलब कि इस समय भारत में किसका आगमन होगा, शीत ऋतु का। और ये शीत ऋतु अपने चरम पर पहुंच जाएगी क्योंकि सूर्य की जो लंबवत किरणें हैं एक्चुअल में यह ऑस्ट्रेलिया पर पड़ रही होंगी और ऑस्ट्रेलिया में आप पाएंगे कि यह है summer season. Is that clear? अब यहां पर क्या होगा भाई, तो याद रखिएगा कि शीतकाल में ही शीतकाल में ही यूरोप महाद्वीप में वाताग्रों का निर्माण होता है। और यहां पर जब वाताग्रों का निर्माण होता है तो इस कंडीशन में भूमध्य सागर में एक चक्रवात का निर्माण होता है। और ये जो चक्रवात है ये बेसिकली शीतोष्ण चक्रवात है, है ना। अब उष्णकटिबंधीय चक्रवात क्या होते हैं, शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात क्या होते हैं, ये आज के टॉपिक का विषय नहीं है, परंतु आज ये आज का आज के विषय का सॉरी हाँ आज के टॉपिक का विषय नहीं है, परंतु याद रखिएगा हम आगे आने वाली वीडियो में इनको कवर अप जरूर करेंगे। तो आप याद रखें कि भूमध्य सागर में एक चक्रवात का जन्म होता है और ये जो चक्रवात है ये इसी की पवनों को जेट स्ट्रीम अपने ऊपर बिठाती है और इसे भारत में लेकर आती है, जिसका परिणाम क्या होता है, तो फिर से अगेन आपको एक भारत का मैप ड्रॉ कर लेना है। भाई ये है हमारा लद्दाख वाला रीजन, हिमाचल प्रदेश, फिर आता है नीचे उत्तराखंड दैट इज नेपाल वाला रीजन, और फिर ये है हमारा नॉर्थ ईस्ट इंडिया। जब आप नॉर्थ ईस्ट इंडिया से आगे बढ़ते हैं तो यह है लद्दाख, ये है जम्मू कश्मीर वाला क्षेत्र, दैट इज राजस्थान वाला एरिया, ये है हमारा पूरा का पूरा पेनिनसुलर इंडिया बनकर तैयार। क्लियर, या इवन पूरा का पूरा इंडिया बनकर तैयार। अब देखिएगा कि इसी से आगे जाने पर अब आपको क्या क्या मिल रहा है भाई। इसी से आगे जाने पर, हाँ यहां से मैं समझा देता हूं कि इस एरिया में आपको अफ्रीका महाद्वीप नजर आ रहा है और इसी अफ्रीका महाद्वीप से जब आप ऊपर की ओर जाते हैं तो यहां पर एक्चुअल में यह है ग्रीस, दैट इज इटली, और जब आप इसी से ऊपर जाएंगे तो यह पोर्चुगल स्पेन वाला पोर्शन यहां पर दिखाई देता है डेनमार्क, और फिर ऊपर जाने पर नॉर्वे स्वीडन फिनलैंड वाला क्षेत्र। अब यदि आप देखोगे तो एक्चुअल में यह है हमारा क्या, दैट इज, इसे नाम दिया जाता है बच्चे, इसे नाम दिया जाता है भूमध्य, अरे वाह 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 वाह, इसे नाम दिया जाता है भूमध्य सागर वाला एरिया। और प्रत्येक वर्ष जब भारत में शीत ऋतु होती है तो एक्चुअल में इस भूमध्य सागर या फिर मेडिटेरेनियन सी में एक चक्रवात उठता है जिसको हम नाम देते हैं शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात। और इसी शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात का प्रभाव आपको भारत तक देखने के लिए मिलेगा। और किस प्रकार, तो देखिए अब आप इस मैप को ध्यान से समझिएगा कि यहीं पर ये जो शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात है, एक पवन चलती है जिसको हम नाम देते हैं जेट स्ट्रीम। जैसे कि ये सोमालियन जेट स्ट्रीम थी, इसको सोमालियन जेट स्ट्रीम क्यों कहा जा रहा था, क्योंकि एक्चुअल में यह सोमालिया की ओर जा रही थी, है ना। अब यहां पर एक जेट स्ट्रीम चलेगी जिसको सिंपल जेट स्ट्रीम नाम दिया जाएगा, और इस जेट स्ट्रीम का प्रभाव आपको भारत तक देखने के लिए मिलेगा। एक्चुअल में यह बहुत बड़ी होती है, है ना, ये जेट स्ट्रीम बहुत बड़ी और बहुत ज्यादा ताकतवर होती है, क्लियर। और जब ये भारत में प्रवेश करती है, जब यह भारत में प्रवेश करती है तो याद रखें कि अब भारत के उत्तरी भाग में आपको मौजूद दिखाई दे रहा है, अर्थात इस वाले रीजन में मौजूद है हमारा हिमालय पर्वत। अब जैसे ही ये हिमालय पर्वत से टकराएगी, अर्थात यहां पर मैं नोट डाउन भी कर देता हूं कि भाई ये है हमारा क्या, इसको नाम दिया जाता है H I M A L A Y A, that is Himalaya. अब जैसे ही ये हिमालय से टकराएगी यह सोमालियन जेट स्ट्रीम, तो सोमालियन जेट स्ट्रीम के टकराने टकराने के साथ ही यह दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगी। एक पार्ट होगा ये और एक पार्ट आएगा भारत की ओर। जस्ट अ सेकेंड, एक भाग आएगा भारत की ओर। अब ये जो ऊपर की ओर गया है तो ऊपर एक्चुअल में स्थित है क्या, जेंजिंग वाला क्षेत्र, और नीचे जब आप ये आएगी तो यहां पर एक्चुअल में दिखाई देता है हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड वाला रीजन, जम्मू कश्मीर वाला रीजन, है ना। यहां से जब ये टकराएगी, just a second, just a second, आप सही है ना, इससे जब ये टकराएगी तो इसका प्रभाव क्या क्या होगा समझिएगा, है ना। हिमालय से टकराई और हिमालय से टकराने के कारण यह दो पार्ट्स में डिवाइड हो गई, और जब ये दो पार्ट में डिवाइड हुई तो ये जो उत्तरी वाला भाग है, अर्थात ये वाला जो क्षेत्र है यह जेंजियांग वाले क्षेत्र में जाएगा। आप उत्तरी लद्दाख में तो जाएगा ही, परंतु याद रखिएगा कि यह जेंजियांग एक जगह है और ये क्यों इंपॉर्टेंट हो जाती है, क्योंकि एक्चुअल में यहाँ पर चाइना का अधिकार है, यहाँ पर यूगर मुस्लिम विद्यमान है और यूगर मुस्लिम चाइना के उपनिवेशवाद से बचने के लिए या फिर अपने ऊपर से चाइना का उपनिवेशवाद खत्म करने के लिए समय समय पर विद्रोह करते रहते हैं। क्लियर? तो ये जेनजियांग वाला पार्ट है, यूगर मुस्लिम यहां पर विद्रोह करते रहते हैं, चाइना से संबंधित है और चाइना ने यहां पर कब्जा कर रखा है, उससे ये मुक्त होना चाहते हैं। तो यहां पर जाकर यह अपना प्रभाव दिखाती है, तो जेनजियांग में प्रभाव आएगा, याद रखिएगा, है ना। और इसी के पश्चात यह जो निचली शाखा है, यह निचली शाखा एक्चुअल में भारत में प्रवेश करती है और भारत में प्रवेश कर कर यह कुछ राज्यों में हिमपात और कुछ राज्यों में यह क्या कराएगी, जस्ट अ सेकंड, यहीं पर मैं नोट डाउन कर देता हूं भाई। कुछ राज्यों में यह हिमपात और कुछ राज्यों में एक्चुअल में यह कराएगी वर्षा। अब आपको पता होना चाहिए कि कहां पर वर्षा होगी और कहां पर हिमपात होगा, तो शायद आपने नाम सुना है लद्दाख, लद्दाख के बाद जम्मू कश्मीर, लद्दाख जम्मू एंड कश्मीर, जे एंड के में लिख देता हूं, है ना। ये जाएगी हिमाचल प्रदेश तक और हिमाचल प्रदेश के पश्चात यह जाएगी उत्तराखंड तक, और इस एरिया में जाकर बेसिकली ये क्या कराएगी, यह कराएगी हिमपात। और पश्चात इसके इसी का प्रभाव आपको देखने के लिए मिलेगा पंजाब, है ना, इसी का प्रभाव आपको मिलता है पंजाब वाले रीजन में, इसी का प्रभाव मिलता है आपको हरियाणा वाले रीजन में, है ना, इसी का प्रभाव मिलता है दिल्ली वाले रीजन में, पंजाब, हरियाणा और दिल्ली और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में ये कराती है एक्चुअल में वर्षा, है ना, यहां पर ये कराएगी वर्षा। क्लियर? अब देखिएगा कि एक्चुअल में भारत में इस समय थी क्या, शीत ऋतु थी, और शीत ऋतु में यह हो गई है वर्षा, मतलब कि इसने भारत के मौसम को क्या कर दिया, डिस्टर्ब। दैट इज वाई इसे कॉल कर लिया जाता है, डिस्टर्ब किया ना, दैट इज वाई इसे क्या कॉल किया जाता है, Western Disturbance, इसे नाम दिया जाता है Western Disturbance का, या फिर और इसको हम देखें तो इसे नाम दिया जाता है एक्चुअल में पश्चिमी विक्षोभ का। तो यदि आप पश्चिमी विक्षोभ की बात करें या फिर आप Western Disturbance की बात करें, ये दोनों एक ही हैं। और इसको क्यों कहा जाता है, तो एक्चुअल में शुद्ध हिंदी में विक्षोभ का अर्थ होता है डिस्टर्ब कर देना, तो इसने भारतीय monsoon को डिस्टर्ब किया है, that is why western disturbance. और यह आता किसके कारण है, तो भूमध्य सागर में उठे चक्रवात के कारण यह आपको देखने के लिए मिलता है। इज दैट क्लियर? तो यहां पर भारत में जितनी भी ऋतुएं आती हैं, है ना, यानी कि ये मुख्य तीन ऋतुओं के बारे में हमने समझना प्रारंभ किया। याद रखिएगा कि यदि आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आपको केवल और केवल तीन काम करना है, अपना पॉजिटिव रिस्पॉन्स देना है, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है, अपना लाइक यहां पर छोड़कर जाना है, अर्थात इसमें पैसा नहीं लगता है, परंतु आप लोग वीडियो देखकर चले जाते हैं, भाई पता नहीं आप लाइक क्यों नहीं करते। यदि पसंद आता है तो एक लाइक कर दीजिए, एक कमेंट करिए, अपना पॉजिटिव रिस्पॉन्स करिए, है ना। बस यहां पर कुछ नेगेटिव कमेंट करने से अच्छा पॉजिटिव रिस्पॉन्स दें तो मुझे ज्यादा बेटर लगेगा। और यदि नहीं आया तो नेगेटिव कमेंट एक्चुअल में ना छोड़ के जाए, आप मुझे प्यार से बोल सकते हैं कि सर यहां पर आपको इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है, मैं अवश्य वहां पर इंप्रूवमेंट करूंगा, मैं आपके सजेशंस लेने के लिए बैठा हुआ हूं, है ना। आप मुझे जितना सजेशन देंगे मैं उतना ज्यादा इंप्रूवमेंट करूंगा, परंतु यहां पर नेगेटिव कमेंट होने का मतलब यह है कि भाई आपको वीडियो पसंद ही नहीं आया है। क्लियर? तो इसीलिए मैं बोलता हूं कि आप अपना पॉजिटिव रिस्पॉन्स यहां पर छोड़ के जाएं, और यदि कोई कहीं पर भी आपको लगता है कि मुझे इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है तो वो आप मुझे सजेशन दे सकते हैं, आपके सजेशंस इनवाइट हैं। और यदि आपको लगता है कि आपको किसी भी टॉपिक पर यह वीडियो चाहिए है, किसी भी स्पेसिफिक टॉपिक पर, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में भी मेंशन कर सकते हैं कि सर हमें एक्स वाई जेड टॉपिक पर, चाहे वो कन्वेंशनल हो, चाहे वो आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड हो, या फिर चाहे वो आपकी समस्याओं से रिलेटेड हो, है ना, आप मुझे बताएं, मैं उस पर अवश्य एक डेडिकेटेड वीडियो लाऊंगा। हाँ, वीडियो आने में पांच छह दिन लग सकते हैं, परंतु मैं वादा करता हूं कि उस पर मैं वीडियो लाऊंगा ही लाऊंगा। तो यदि आपको किसी भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और यदि वीडियो पसंद आ रहा हो तो आप इसे लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा कमेंट लाइक करें, अपना पॉजिटिव रिस्पॉन्स दें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने का प्रयास करें। इस वीडियो में मैं एक बार कंपाइल कर देता हूं कि सबसे पहले हमने जलवायु को समझा था, मौसम की डेफिनेशन समझी थी, जलवायु शास्त्र के नियमों को देखा था, फिर उसके बाद पृथ्वी और सूर्य की सापेक्ष स्थिति का हमने वर्णन किया था, आईटीसी जेड क्या होता है इसको समझा, फिर भारत में आईटीसी जेड के अकॉर्डिंगली हमने ग्रीष्म ऋतु के आगमन को समझा, फिर हमने यहां पर भारत में वर्षा ऋतु के आगमन को समझा, वर्षा ऋतु के अलग अलग कंडीशंस को जाना, फिर आईटीसी जेड का प्रभाव, एक्चुअल में आईटीसी जेड का प्रवाह जब दक्षिणी गोलार्ध में होता है तो उसके कारण कौन सी घटना घटित और परिघटित होती है, इसके बारे में भी हमने डिस्कशन किया। अब इसके आगे हम एक नया टॉपिक लेकर आएंगे नए वीडियो के साथ। जब तक के लिए बने रहिए StudyIQ IAS Hindi पर। और यदि आप हमारे P2I बैचेस से जुड़ना चाहते हैं तो ये हैं भाई ऑफर्स जिनके बारे में मैंने कल भी बताया था। एक बार पुनः मैं इसके बारे में बता देता हूं कि इसकी जो अंतिम तिथि है यह 8 जुलाई है, अर्थात 8 जुलाई के पश्चात ये रेट हाइप हो जाएंगे थोड़े। तो यदि आप मुझे अप्रिशिएट करना चाहते हैं तो अप्रिशिएशन के तौर पर यदि आप जुड़ना चाहेंगे तो एक ही लाइव कोड के साथ आप जुड़ सकते हैं। शाम छह बजे से ये कक्षाएं प्रारंभ होंगी और 2025 को टारगेट करते हुए ये बैचेस लॉन्च किए जा रहे हैं, परंतु ऐसा नहीं है कि 2026 वाले इस बैच में ज्वाइन नहीं हो सकते। इस बैच में आपको क्या-क्या मिलेगा ये मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। और वैसे भी मैं बता चुका हूं SIP programme, MRP programme, IGP programme, काफी कुछ आपको इस P2I पैकेज के अंतर्गत अंतर्गत देखने के लिए मिलता है। धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.